महाराष्ट्र के भंडारा जिले के सरकारी अस्पताल में दिल दहला देने वाला हादसा हुआ है। आपको बता दें कि अस्पताल की सिक न्यूबॉर्न केयर यूनिट में शनिवार रात करीब दो बजे आग लग गई। इस दौरान सिक न्यूबॉर्न केयर यूनिट में तकरीबन सत्रह शिशु थे, जिनमें से सात को बचा लिया गया तथा दस शिशुओं की आग में झुलसने से दर्दनाक मौत हो गई। सूत्रों के मुताबिक आग शॉर्ट सर्किट होने की वजह से लगना बताया जा रहा है। इस हादसे के बाद अस्पताल के बाहर लोगों की भीड़ इकट्ठा हो गई। एक तरफ जहां अस्पताल में आग लगने से काफी दहशत का माहौल है, वहीं शिशुओं के घर वालों व रिश्तेदारों का रो रो कर बुरा हाल है। घटनास्थल पर रोती बिलखती माओं का कहना था कि अभी तो मेरे लाल की अखियां भी नहीं खुली थी और ये हादसा हो गया। आपको बता दें कि महाराष्ट्र के भंडारा जिले के अस्पताल में देर रात दो बजे जब ड्यूटी पर तैनात नर्स ने दरवाजा खोला तो कमरे में धुआं उठ रहा था। धुआं उठता देख नर्स घबरा गई तथा तत्काल अस्पताल प्रशासन को इत्तला किया। बाद में फायर ब्रिगेड की टीम पहुंचने के बाद रेस्क्यू कार्य शुरू किया गया। भंडारा जिला अस्पताल के मेडिकल अधिकारी डॉक्टर प्रमोद खंडाते ने बताया कि देर रात करीब दो बजे के आसपास ये हादसा हुआ है। अस्पताल के आउटबाउंड यूनिट में धुआं निकल रहा था। जब अस्पताल की नर्स ने दरवाजा खोला तो देखा आउटबाउंड यूनिट में सब जगह धुआं ही धुआं था। आपको बता दें कि इस हादसे ने सभी की आंखें नम कर दी हैं। किसी ने अपनी नवजात बेटी खोई है तो किसी के मन में नातिन के जाने का गम है, तो किसी के दिल में अपना नन्हा सा बेटा गवा देने की टीस है। परिजनों का कहना है कि अस्पताल प्रशासन ने जल्द ही बच्चों की डेड बॉडी देने को कहा है। आपको बता दें कि इस हादसे ने अस्पताल की सुरक्षा व्यवस्था पर सवालिया निशान भी खड़े कर दिए हैं। वहीं परिजनों ने अस्पताल प्रशासन पर लापरवाही करने के आरोप लगाए हैं। यहां बड़े सवाल ये उठते हैं कि जिस वक्त आग लगी उस समय कोई भी स्टाफ उस यूनिट में मौजूद नहीं था। आखिर ऐसा क्यों? क्या सारा स्टाफ इस कदर बेपरवाह हुआ बैठा था कि सत्रह में से किसी शिशु के रोने की आवाज तक उन्हें सुनाई नहीं दी? क्या ऐसे किसी हादसे से निपटने के लिए अस्पताल प्रशासन के पास कोई इंतजामात नहीं है? वहीं एक सामाजिक कार्यकर्ता का कहना है कि अस्पताल प्रशासन द्वारा लापरवाही की जा रही है। आग लगी तो वहां बचाने के लिए स्टाफ का कोई भी सदस्य नहीं था। फायर ब्रिगेड वाले भी ज्यादा कुछ नहीं कर पाए क्योंकि आग बिजली के शॉर्ट सर्किट से लगी थी। बच्चों को तुरंत हटाना चाहिए था, लेकिन वहां कोई नहीं था। इस घटनाक्रम पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने शोक व्यक्त किया है। उन्होंने कहा कि हमने कीमती युवा जीवन खो दिया है। मुझे उम्मीद है कि घायल जल्द ठीक होंगे। मेरे विचार सभी शोकग्रस्त परिवारों के साथ हैं। वहीं इस मामले में महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने महाराष्ट्र अस्पताल अग्निकांड पर दुख व्यक्त किया है। एक चिकित्सक से मिली जानकारी के अनुसार नवजात बच्चों की उम्र एक महीने से तीन महीने के बीच थी।
जिला सिविल सर्जन प्रमोद खंडाते ने बताया कि भंडारा जिला अस्पताल में शुक्रवार देर रात एक बजकर तीस मिनट के आसपास आग लग गई। इकाई में सत्रह बच्चे थे, जिनमें से सात को बचा लिया गया है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
जंगम आयुर्वेदा, जिसने बरसों से आपका भरोसा जीता, बना आपकी जिंदगी का हिस्सा। अब जंगम आयुर्वेदा आपके लिए लाए हैं शुद्ध जड़ी बूटियों से बनाए गए खास योग किट, जिनमें शुगर के लिए जंगम डी रस योग किट, जोड़ों के जिद्दी दर्द के लिए जंगम जॉइंट पेन किट, महिलाओं में मासिक धर्म संबंधित समस्याओं के लिए जंगम स्वर्ण कलश नारी योग किट, बवासीर के लिए जंगम पाइलो किट, बेहतर पाचन के लिए जंगम पाचक रस किट, थायराइड के लिए जंगम थायरो किट, जटिल सोराइसिस के लिए जंगम सोरांत किट, पुरुषों की दुर्बलता ठीक करने में सहायक जंगम स्वर्ण कलश योग किट के साथ साथ और भी अद्भुत औषधियां। इन सभी औषधियों के लिए हमारे सभी सम्माननीय वैद्य, डॉक्टर्स और प्रैक्टिशनर्स व मार्केटिंग एजेंसीज संपर्क करें। Jangam Ayurveda, Nilokheri, district Karnal, Haryana. Mobile number nine eight one seven zero nine eight one eight zero.